नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभीकों और फिर्टी येटीव चैनल पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं TGT-PGT भायती को लेकर TGT-PGT एक्जाम डेट के बारे में चैन पर के माध्यम से जारी ओफिशल सूचना के संबन्द में वीडियो को लाइक कर दें साथी शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि जानका ही आप सभीकों और फिर्टी चैनल के माध्यम से मिलती जारी जैसा कि आप जानते ही TGT-PGT आवेदन हो जाने के बाद अभी तक पर इक्षागी तारीक नहीं किया गया है इसी के संबन्द में लगदा अभ्यतियों के माध्यम से तीज़िटी पिज़िटी परिक्षा की तारीखोशित करने की चैन बोड के सामने मांग की जारी है लेकिन वहीं चैन बोड का कहना है कि हमारे पर सदत से आने के बाद में नई तीज़िटी पिज़िटी भरती को लेकर परिक्षा की तारीकों का एलान करेंगे उसी के संबन में आज की तारीक में अभ्यातियों के माध्यम से टीजटी पिजटी को लेकर चैन बोड पर मुलाकात कीगी और मांग रखेगी कि टीजटी पिजटी 1222 की परिक्षा की तारीकों का एलान कर दिया जाए उसी के संबन में यहां पर आप सभी को देखने के लिए मिलेगा अगर बात कीज़ें सेवा में आधर नीय अध्यक्ष मौदे से मुलाकात करके माध्यमी सिच्छा सेवा चैन बोर्ड पर जाकर अभ्यातियों मांग रखी कि विग्यापन 2022 टीजटी विजटी की परिक्षा की तारीक को लेकर च संग्यार में लाना चाहते हैं कि विग्यापन 2022 की परिक्षा का अभी तक नहीं किया गया है और ऐसे में माध्यमी सिच्छा सेवा चैन बोर्ड का घटन भी देखने के लिए नहीं मिला है यहां पर अभ्यातियों के माध्यम से कई मांगे रखी कि पहली मांग देखने के लि अंदर यहां से जो आप सभी का घटने वो कर दिया जाएगा चैन बोर्ड का उसके बाद में परिक्षा की तारीकों का एलान होगा नीचे लिखा हुआ है कि विग्यापन 2022 की परिक्षा की तारीकों को जल्द जो एलाने वो किया जाए जिसको लेकर चात्तों की असमंजिस क की इस्तिती दूर हो सके इसके अलावा परिक्षा मंडल इस तरफ पर कायश आने को लेकर भी यहां पर मंग की गई और भी तमाम चीज़ें लिखी हुई है लेकिन अगर बात कीज़ें चैन बोर्ड के जो सचिव हैं वो क्या कहते हूं उसके बारे में जानका यह आप सुभ को नवल किशोर देखनी के लिए मिला करते थे बताया कि उन्होंने बताया कि माद्य में सिचर सिवा चैन वोर्ड बहुत जल्द गठन हो जाएगा जैसे ही गठन होता है चैन आयोग वैसे यहां से परिक्षा की तारीकों का जो एलान नहीं होता है तो वो इसको लेकर यहां कहा जाए तो आज की तारीक में चैन वोर्ड की अधिकाईयों के माद्यम से ओफीशल जानकाई देती हुए कहा गया है कि यहां पर सदस्यों की निप्टी को लेकर प्रोसेस जारी है और जल से जल्द यहां से जो निप्टी हो जाएगी और दिसंबर से पहले पहले ही उनका कहना है कि निप्टी हो जाएगी हाला कि दिसंबर से पहले ही नवंबर से पहले होनी चाहिए थी लेकिन अगर नवंबर के मिडल में भी हो जाती है तब भी यहां पर आप सभी के सामने नई परिक्षा की तारीकों के लिए जो एलान है वो लगबख 60-60 दिन पहले कर दिया जाएगा ऐसा कहना है चैन बोड की अधिकाईयों का अब देखना यह होगा कि कब तक सदर से आते हों कब तक परिक्षा की तारीकों का एलान करते हैं अब ब्रतीन चेताब ने दिया कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो धना प्रदाशन करने के लिए बाद दे होंगे वीडियो को लाइक कर दें साधी शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें